नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास oppo k10 है या ओप्पो का कोई अदर फ़ोन है, किस तरह से आप OTP को ऑटो डिलीट कर सकते हो आफ्टर 24 आवर। जैसे कि आपके पास ट्रांजैक्शन के बहुत सारे OTP daily आते रहते होंगे मैसेज में और वो पड़े रहते हैं, क्योंकि एक ही बार उनका ज़रूरत पड़ता है उसी वक्त और बाद में वो किसी काम के होते नहीं हैं और उसके चक्कर में मैसेज आपका भर जाता है। अगर आपने कैटेगरी लगा रखी है, सेट कर रखी है, तो OTP वाले मैसेज यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो आप इस तरह से मैसेज रख करके कोई फ़ायदा होगा नहीं आपको। तो आप भी चाहते होंगे कि OTP वाले मैसेज डिलीट हो जाए और सिक्योरिटी पर्पज़ से भी सही होता है ये। तो आपको क्या करना है कि मैसेज पे जाते हो तो थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग पे जाना है और जनरल पे चले जाना है, ठीक है। जनरल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे, यहाँ पे आपको, अ, मैसेज ऑर्गेनाइजेशन दिखता है और मैसेज ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर अलग से वीडियो बना रखी है, आप आई बटन में ओप्पो का प्लेलिस्ट है वहाँ से देख लीजिएगा। ये वाले ऑप्शन को ना आपको इनेबल कर देना है। ये वाले ऑप्शन को अगर इनेबल कर देते हो तो होते क्या है कि जब भी आपका OTP आता है तो OTP वाला मैसेज आपके ऑल में भी देखने को मिल जाता है या फिर कैटेगरी में OTP जो है इसमें देखने को मिल जाता है। तो अगर दिन में 4-5 ट्रांजेक्शन भी करते हो, 5-6 मैसेज आते हैं, बार-बार आते हैं, तो ये सारे मैसेजेज ना 24 घंटे के बाद, मतलब सेम टाइम, अभी अगर 12 बजे OTP आया है तो कल 12 बजे के बाद ये डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।